So guys welcome to a new video. और आज मैं बात करूंगा बहुत सारी रॉकस्टार गेम्स की तरफ से आने वाली न्यूज़ के बारे में। पहले मैं बताऊंगा रॉकस्टार के एक नए स्टूडियो के बारे में जो शायद जीटीए सैन एंड्रियास को रिमास्टर करे। फिर मैं बात करूंगा कि जीटीए सिक्स की लिस्टिंग्स के बारे में कि ये क्यों आ रही हैं लिस्टिंग्स और इनका क्या मतलब है, और ये जो यूट्यूब पे या फिर और किसी वेबसाइट पे आप लिस्टिंग्स देखते हो ये कहाँ से आती हैं। इन the end मैं इस एक और र्यूमर के बारे में बात करूंगा कि कहा जा रहा है कि ये मैप जीटीए सिक्स का होने वाला है या फिर शायद उसका ही एक पार्ट होगा। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, लेकिन उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही गेमिंग से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। तो सबसे पहले बात करते हैं रॉकस्टार गेम्स के एक नए स्टूडियो के बारे में जो कि उसने खरीदा है, और ये एक बड़ी न्यूज़ हो सकती है क्योंकि इससे आने वाले जीटीए गेम्स का आइडिया लग जाएगा। पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये कौन सा स्टूडियो है और आने वाले टाइम में हमें इससे कौन सी गेम्स देखने को मिल सकती हैं। तो ये स्कॉटलैंड का एक स्टूडियो है जिसका नाम था रफियन गेम्स, जिसे अब टेक टू ने खरीद लिया है। इसका इतिहास के बारे में बताऊं तो ये स्टूडियो दो हज़ार दस में दो डेवलपर्स ने मिलकर बनाया था और इस स्टूडियो ने अपना ओरिजिनल क्रैकडाउन टू गेम भी बनाया, लेकिन वो गेम इतना अच्छा चला नहीं, तो उसके बाद से स्टूडियो बस खुद का कोई गेम नहीं बना रहा बल्कि दूसरे स्टूडियोज़ की हेल्प कर रहा है। और इवन इसने हेलो फ्रेंचाइज पे भी काम किया है, और हेलो को तो आप जानते ही होंगे भैया, बहुत ही फेमस फ्रेंचाइज है। मेरे से भी काफ़ी लोग कहते हैं कि काफ़ी अच्छी गेम की सीरीज़ है। इवन इस स्टूडियो ने जीटीए और मैनहंट गेम्स पे भी काम किया है जो एक्चुअल में रॉकस्टार की गेम्स है। और शायद आप ये बात जानकर हैरान नहीं होंगे कि इसके एम्प्लॉयज़ एक्चुअल में बहुत से तो डीएमए डिज़ाइन से आए हैं। और डीएमए डिज़ाइन क्या है? रॉकस्टार नॉर्थ, जिसने G T A series, Red Dead Redemption series और ऐसे ही बहुत से गेम्स बनाए हैं। पिछले साल से न्यूज़ आ रही थी कि ये स्टूडियो अब रॉकस्टार गेम्स के साथ काम कर रहा है, जिसके लिए वो नए एम्प्लॉयज़ भी हायर कर रहा है। तो लोग कह रहे हैं कि ये शायद जीटीए सिक्स बनाने में हेल्प करेगा। ऐसी एक जॉब लिस्टिंग अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी में भी आई थी, जिसमें वो फिर से कह रहे थे कि वो रॉकस्टार गेम्स के साथ ही काम को कंटिन्यू कर रहे हैं। और एक अक्टूबर को तो टेक टू इंटरैक्टिव ने इसे खरीद ही लिया और सिक्स अक्टूबर को इसका नाम चेंज करके रॉकस्टार डंडी रख लिया। अब डंडी क्यों? वो इसलिए क्योंकि जिस जगह पे है स्टूडियो उस जगह का नाम ही डंडी है। जैसे रॉकस्टार इंडिया इंडिया में है, रॉकस्टार टोरंटो वो भी टोरंटो में है, उसी तरह रॉकस्टार डंडी डंडी में है। मैंने भी जब पहली बार ये न्यूज़ आर्टिकल पढ़ा तो डंडी से मेरे दिमाग में डंडी आ रही थी। शायद आपने भी पहली बार सुन के यही सोचा होगा। खैर, मैंने जो इतना कुछ बताया रॉकस्टार डंडी के बारे में, उससे अब समझने में हेल्प होगी कि ये किस गेम पर काम करने वाले हैं। और इसको मैं चार पॉइंट्स में डिवाइड कर सकता हूँ। पहला पॉइंट कि ये शायद जीटीए सिक्स पे काम करेंगे, क्योंकि हो सकता है कि रॉकस्टार गेम्स ने अपना थोड़ा सा काम कम करने के लिए एक नया स्टूडियो खरीद लिया हो। सेकंड पॉइंट, हो सकता है कि ये लोग जीटीए ऑनलाइन या फिर जीटीए फाइव एनहांस वर्जन पे काम करेंगे, क्योंकि हमें पता है कि दो हज़ार इक्कीस में रॉकस्टार वाले जीटीए फाइव को पी एस फाइव के लिए एनहांस और एक्सपैंड कर रहे हैं, तो शायद उसी की हेल्प के लिए एक नया स्टूडियो खरीदा हो। थर्ड पॉइंट, और मैं कहूँगा सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट, ये हो सकता है कि रॉकस्टार डंडी शायद पुराने रॉकस्टार गेम्स पर काम करेगा। मे बी हो सकता है कि ये पुराने गेम्स जैसे कि जीटीए vice city या जीटीए सैन एंड्रियास या इवन रेड डेड रिडेम्पशन को न्यू जेन कंसोल्स के लिए रिमास्टर या उसका डेफिनेटिव एडिशन ले आए, जैसे माफिया सीरीज के माफिया टू और माफिया थ्री को रिमास्टर करके रीलॉन्च किया गया। तो हो सकता है कि हमें जीटीए सैन एंड्रियास का रिमास्टर मिले आने वाले फ्यूचर में। और आपको याद ही होगा कि कुछ महीने पहले जीटीए सैन एंड्रियास remastered पर मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें आर्केडिया स्क्वाड ने जीटीए सैन एंड्रियास को पूरा चेंज कर दिया था।
वैसे वो खेलने के लिए नहीं थी, लेकिन फिर भी रॉकस्टार की parent company Take Two Interactive ने उसको यूट्यूब से हटवा दिया, उस वीडियो पे स्ट्राइक मार दी और शायद वो प्रोजेक्ट भी अब पूरी तरह कैंसिल हो गया। उनके खिलाफ अगर कोई कोर्ट वोट केस हो गया तो वो भी नहीं पता भाई, कुछ नहीं कह सकते। रॉकस्टार ऐसे किसी मॉड या रिमास्टर को तभी बैन करता है जब वो खुद ऐसा कोई गेम फ्यूचर में लाने वाले हो। जैसे कि जी टी ए फाइव के टाइम पे किसी ने रेड डेड रिडेम्पशन का मैप बना दिया था, एक मॉड बना दिया था जो कि रेड डेड रिडेम्पशन का मैप था जी टी ए फाइव के लिए, तो रॉकस्टार ने उसे बैन किया क्योंकि आर डी आर टू में वो मैप डालने वाले थे। तो शायद ये जी टी ए San Andreas का भी कुछ नया रिमास्टर लाने वाले हो। वैसे मैं बता दूं इसके होने के काफ़ी कम चांसेस है। और लास्टली फोर्थ पॉइंट हो सकता है कि ये शायद रॉकस्टार डंडी अपना खुद का नया गेम बनाने वाले हो। वैसे भी पिछले कुछ सालों में हमें रॉकस्टार की तरफ से कोई नया गेम नहीं मिला है, बस पुराने की ही सीक्वल आ रहे हैं। जैसे जी टी ए की सीरीज चलती आ रही है, रेड डेड रिडेम्पशन की सीरीज चलती आ रही है, मैक्स पेन की सीरीज खैर इन्होंने तो नहीं बनाई लेकिन इसका थर्ड पार्ट उन्होंने बनाया तो उसे भी एक सीरीज कह सकते हैं। लेकिन जो नए गेम्स हैं जैसे कि एल ए नॉयर या फिर मैनहंट या ऐसी कोई एक नई सीरीज नहीं आ रही, ऐसी कोई एक नया गेम नहीं आ रहा। हो सकता है कि ये वाला स्टूडियो एक नया गेम बनाए। अब एक्सपर्ट्स का मानना है कि सेकंड पॉइंट सही होने के बहुत चांसेस हैं। मोस्ट प्रोबेबली ये जो नया स्टूडियो है रॉकस्टार डंडी, ये जी टी ए फाइव को एनहांस करेगा और शायद आर डी आर टू को भी पी एस फाइव के लिए एनहांस करेगा, क्योंकि पास्ट में भी स्टूडियो ने कुछ ऐसी गेम्स को एनहांस और रिमास्टर किया है। और इससे हमें क्या फ़ायदा होगा? देखो, पहली बात तो रॉकस्टार ने कहा था कि वो जी टी ए फाइव को एनहांस और एक्सपैंड करेंगे, तो हो सकता है कि वो उसमें मैप में कोई नई लोकेशंस डाल दें या मैप में कुछ चेंजेस करें, या क्या पता कि जी टी ए ऑनलाइन में कुछ नए मिशंस आने वाले हों, कोई नई चीज़ें आने वाली हों। अब एक्सपैंड का तो यही मतलब होता है कि वो उस गेम को और बड़ा करेंगे। तो इसलिए मेरे को लग रहा है कि यार हो सकता है आने वाले टाइम में जी टी ए फाइव और इंटरेस्टिंग हो जाए। तो यार वैसे तो हम लोग जी टी ए सिक्स का वेट कर रहे हैं, लेकिन फिर भी चलो ये जी टी ए फाइव को ही थोड़ा सा एक्सपैंड करना चाह रहे हैं तो इनको करने दो। और ये आर डी आर टू को भी पी एस फाइव के लिए जल्दी से एनहांस कर देंगे तो यार वो बढ़िया ही है, ताकि जो लोग पी एस फाइव ले रहे हैं वो आर डी आर टू को उस पर एक्सपीरियंस कर पाए। यार वैसे भी पी एस फाइव कितना अच्छा कंसोल होने वाला है, पावरफुल कंसोल होने वाला है, तो आर डी आर टू यार गेम कम से कम उसका फ़ायदा तो उठाए अच्छे से। अब चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। तो जी टी ए सिक्स की एक नई लिस्टिंग आई है जिसमें पुश स्क्वायर नाम की वेबसाइट ने उसका एक पेज बना दिया है। मैं आपको बताऊंगा कि ये क्यों फेक है और यूट्यूब या क्रैक वॉच या ऐसी वेबसाइट्स ऐसे क्यों जी टी ए सिक्स की फेक लिस्टिंग्स डालती हैं। तो पुश स्क्वायर एक वेबसाइट है जहां प्लेस्टेशन की सारी न्यूज़ और गेम्स मिलते हैं और उन्होंने रिसेंटली जी टी ए सिक्स का पेज बनाया है और वहां लिखा है कि ये पी एस फोर पर आएगा। तो ये हंड्रेड एंड टेन परसेंट फेक है, क्योंकि पहली बात तो जी टी ए सिक्स से आने के चांसेस पी एस फोर पर बहुत ही कम है और दूसरी बात हमें जी टी ए सिक्स का अभी तक पता ही नहीं है कि वो कब आएगी, तो उसका पेज कैसे बन गया। ऐसे ही आप में से कुछ लोगों ने मेरे को इंस्टा पे इस वेबसाइट का स्क्रीनशॉट भेजा था जिसमें ये लिखा था कि G T A six fifteenth October two thousand twenty two को आएगी और ये भी मोस्ट प्रोबेबली फेक है क्योंकि इस पर कोई भी ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है। ये वेबसाइट्स जी टी ए सिक्स की लिस्टिंग्स या पेज इसलिए बना देते हैं ताकि मुझ जैसे गेमिंग न्यूज़ यूट्यूबर्स या फिर कुछ फॉरेन यूट्यूबर्स इस पर वीडियो बनाएंगे जिससे फेमस हो जाएंगी। वैसे वेबसाइट्स ऑलरेडी फेमस है लेकिन ये स्टिल और ज़्यादा फेमस हो जाएंगी, तो आप इन पर तो मत ही बिलीव करना। साथ ही यूट्यूब पर मेरी वीडियो के नीचे जी टी ए सिक्स लिखा आता है और बहुत से लोग सोचते हैं कि यार जब गेम नहीं आई तो ये क्यों आ रहा है। अब इसका मैं बताऊं तो यार ये गेम का सेक्शन होता है और वीडियो अपलोड करने के टाइम हम यूट्यूबर्स चूज कर सकते हैं कि ये वीडियो कौन से गेम पर है। जब मैंने सबसे पहली बार जी टी ए सिक्स पर वीडियो बनाई थी तो मैंने सर्च बॉक्स में ग्रैंड थेफ्ट ऑटो लिखा और मैं हैरान हो गया कि भैया इसमें जी टी ए सिक्स आ रहा है सर्च में। फिर बाद में पता लगा कि ये ऑटो जनरेटेड कैटेगरीज होती हैं। जब किसी गेम पर बहुत ज़्यादा वीडियोज़ बनने लगे ना तो यूट्यूब उसकी ऑटोमेटिकली एक कैटेगरी बना देता है। अब फॉरेन यूट्यूबर्स जी टी ए सिक्स पर पिछले पाँच सालों से वीडियो बना रहे हैं, तो इतनी ज़्यादा वीडियोस बनने की वजह से यूट्यूब ने उसकी एक कैटेगरी बना दी है। तो ये बस यही है, और जो भी ये लिस्टिंग्स आती हैं यार इन पर विश्वास मत करना, क्योंकि और भी बहुत सी ऐसी वेबसाइट्स होंगी जिन्होंने जी टी ए सिक्स का पेज बना दिया होगा। अब एक लास्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं जो आ रही है गेमिंग लीक्स एंड र्यूमर्स नाम के सब रेडिट की तरफ से। यहाँ किसी ने एक मैप की फोटो डाली है जो कहा जा रहा है कि जी टी ए सिक्स का मैप होगा या फिर उसके मैप का एक छोटा सा हिस्सा होगा। वैसे पिछले कुछ महीनों से जी टी ए सिक्स के मैप की बहुत सी फोटोज़ देखने को मिली हैं हमें, और कभी कभी तो लगता है कि यार ये सब फेक ही होंगी, लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि आर डी आर टू के आने से दो साल पहले ही उसका मैप लीक हो गया था। तो कुछ नहीं कह सकते कि क्या पता ये वाला भी जी टी ए सिक्स का रियल मैप हो और आने वाले कुछ सालों में हमें देखने को मिल जाए। इस मैप की मैं बात करूँ तो ये कोलंबिया का मैप लग रहा है, और हैरानी की बात यह है कि दो साल पहले भी एक मैप लीक हुआ था जो कहा जा रहा था कि जी टी ए सिक्स की vice city का मैप है, और जब दोनों मैप्स को कंपेयर किया गया तो एक्चुअली में थोड़े थोड़े सेम है। एक्चुअली में जो दो साल पहले मैप लीक हुआ था उसका जो एक आइलैंड है वही सेम ये वाला मैप है। अब दो अलग लोग दो साल बाद एक ही मैप की फोटो कैसे डाल सकते हैं? अब कोई कहे कि क्या पता एक ही बंदे ने दूसरी आईडी से पुराने मैप का हिस्सा स्क्रीनशॉट लेकर डाल दिया हो, लेकिन ये बात सही नहीं लग रही क्योंकि भले ही वो दोनों आइलैंड सिमिलर हैं शेप में, लेकिन उनकी डिटेलिंग अलग है। उधर कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि ये रियल मैप तो है लेकिन इस पर लोकेशंस मार्क क्यों नहीं है। जैसे जब आर डी आर टू का मैप लीक हुआ था तो उस पर लोकेशंस मार्क थी। मुझे ये लग रहा है कि शायद ये डेवलपमेंट स्टेज में हो जी टी ए सिक्स और इसीलिए अभी इस पर लोकेशंस नहीं आ रही हों। खैर कुछ नहीं पता भाई क्या सही है क्या गलत, ये तो हमें आने वाले टाइम में ही पता लगेगा। तो गाइज बस यही थी वो सारी न्यूज़ जो अभी आई है, और मेरे को ये न्यूज़ काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी इसलिए मैंने सोचा कि आपको बता दूं। खासकर वो रॉकस्टार डंडी वाली न्यूज़ तो मेरे को काफ़ी सही लग रही है और इससे मेरे को लग रहा है कुछ अच्छा हमें देखने को मिल सकता है आने वाले सालों में। और ये वीडियो आपको कैसी लगी मेरे को कमेंट्स में बताना, इस वीडियो को लाइक कर देना अगर अच्छी लगी तो, साथ ही चैनल भी सब्सक्राइब कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय गाइस।